नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News World India में। मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. आइए रुक कर लेते हैं उत्तराखंड की खास खबरों की ओर। किच्छा विधानसभा क्षेत्र में जुआ खेलने को लेकर हुए विवाद के बाद चली गोली से घायल हुए युवक की हालत गंभीर बनी हुई है। चिकित्सकों की तरफ से उसे बरेली के राममूर्ति अस्पताल रेफर किया गया है। इधर पुलिस फोर्स आरोपी को पकड़ने के लिए तमाम क्षेत्रों में दबिश दे रही है। बता दें कि शांतिपुरी में उधम सिंह नगर निवासी का जुए को लेकर अपने ही एक दोस्त से विवाद हो गया था, जिसके चलते दोस्त ने युवक को गोली मार दी। हरिद्वार के भेल क्षेत्र में एक स्कूटी में सांप घुसने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में ब्लैक कलर की स्कूटी से खतरनाक कोबरा सांप को वन विभाग की टीम की तरफ से रेस्क्यू किया गया है। बताया जा रहा है कि जब स्कूटी चालक को स्कूटी में सांप के होने का पता चला तो उसके होश उड़ गए। गर्मियों में अक्सर सांप जमीन से बाहर निकल कर आते हैं, जिसके चलते खतरा बढ़ जाता है। वैसे तो उत्तराखंड को बिजली हाउस के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन इन दिनों भीषण गर्मी में लोग बिजली कटौती से परेशान हैं। गर्मी का मौसम आते ही बिजली की खपत बढ़ जाती है। बिजली विभाग की तरफ से इसकी तैयारी पहले ही पूरी कर लेनी चाहिए थी, लेकिन विभाग के ऐसा ना करने से बार-बार बिजली की कटौती की जा रही है, जिस वजह से स्थानीय लोगों के साथ जनप्रतिनिधि भी काफी आक्रोश में देखने को मिल रहे हैं। वहीं काशीपुर एसडीएम ने बिजली विभाग के अधिकारियों से बात कर लोगों को बिजली कटौती की समस्या से निजात दिलाने के सख्त निर्देश दिए हैं। मेजर जनरल आलोक जोशी भारतीय सैन्य अकादमी के नए डिप्टी कमांडेंट और मुख्य प्रशिक्षक होंगे। गुरुवार को उन्होंने मेजर जनरल जेएस मंगत से यह पदभार संभाला है। वहीं मेजर जनरल मंगत 16 महीने तक बतौर डिप्टी कमांडेंट और मुख्य प्रशिक्षक एकेडमी में तैनात रहे हैं। उनके कार्यकाल में कोविड 19 की बड़ी चुनौती सामने आई, पर इस दौरान भी उन्होंने अकादमी में सैन्य प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे देश विदेश के कैडेट का हौसला डिगने नहीं दिया। कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष के नाम का अभी तक ऐलान नहीं किया गया है। पार्टी के वरिष्ठ नेता हरीश रावत और प्रीतम सिंह सहित कई विधायकों ने केंद्रीय नेताओं के साथ मंथन किया है। फैसला कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी पर छोड़ दिया गया है। सोनिया दरबार से फैसला आने तक प्रीतम सिंह को नेता प्रतिपक्ष बनाए जाने की चर्चाएं गर्म रही हैं। कोरोना संक्रमण के केस कम होते देखते हुए फूलों की घाटी का जायजा लेने के बाद घाटी को खोलने का निर्णय लिया गया है। वहीं घाटी में आने वाले पर्यटकों को कोविड निगेटिव रिपोर्ट लाना अनिवार्य होगा। गौरतलब है कि कोविड के चलते घाटी को 1 अगस्त तक खोला गया था, लेकिन इस साल घाटी को एक महीने पहले ही खोला जा रहा है। कुंभ के दौरान कोविड जांच फर्जीवाड़े के मामले में फर्म और लैब पर शिकंजा कसने के साथ ही अब कुंभ मेला प्रशासन से जुड़े अधिकारियों को नामजद किए जाने की तैयारी है। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने पहले से दर्ज मुकदमे में गैर जमानती धारा 467 बढ़ाई है। कोविड जांच फर्जीवाड़े में नामजद की गई Max corporate service Delhi, Nalba lab Hisar, doctor Lal Chandani lab central Delhi के संचालकों से एसआईटी की टीम लगातार पूछताछ कर रही है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ।